हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल रस्तोगी कोचिंग में। आज के इस वीडियो में क्लास 12 के भौतिक विज्ञान अभ्यास एक के ncert प्रश्नों को हल करके बताया जाएगा। तो एक एक प्रश्न को जो है आप सभी विद्यार्थी अच्छे से समझिएगा। जहां आपको समझ में नहीं आएगा वहां पर आप सभी विद्यार्थी जरूर कमेंट कीजिएगा। तो पिछले भाग में यह चैप्टर क्या हुआ था, समाप्त हो गया था। तो 26 भाग तक जो है थ्योरी का वीडियो बना है। यदि उस भाग का वीडियो आप नहीं देखे होंगे तो प्लेलिस्ट में वीडियो है, वहां से जाकर के वीडियो को देख सकते हैं। तो ncert प्रश्न हल करने से पहले जो है फार्मूला के बारे में अध्ययन करेंगे कि इस चैप्टर में कौन-कौन से फार्मूला लगेगा। तो यहाँ पर सबसे पहला फार्मूला आपको याद रखना है कूलाम का नियम। अब कूलाम का नियम क्या होता है, तो एफ बराबर होता है एक बटा four pi epsilon zero Q one Q two बटा क्या होता है, आर स्क्वायर होता है। ये किन का नियम है, कूलाम के नियम से। और किसका सूत्र है, तो यह जो है गुरुत्वा जो है वैद्युत बल है। किसका बल है, वैद्युत बल का सूत्र है। और वैद्युत बल का मात्रक क्या होता है, तो न्यूटन होता है। आपको याद रखना है बल का मात्रक क्या है, न्यूटन होता है। अगर यहाँ पर एक बटा फोर पाई एप्सिलॉन जीरो को अगर हटा दे तो उसका मान क्या होता है, नौ गुणे दस के पावर नौ होता है। एक बटा फोर पाई एप्सिलॉन का याद रखिएगा, इसका मान क्या होता है, नौ गुणे दस के पावर नौ क्यू वन क्यू टू बटा आर स्क्वायर, इसका मात्रा बगल में लिख लेंगे न्यूटन होता है। अब दूसरा सूत्र है वैद्युत क्षेत्र के तीव्रता। अब वैद्युत क्षेत्र के तीव्रता का सूत्र क्या होता है, तो ई बराबर वैद्युत बल बटा आवेश। तो वैद्युत बल को एफ से दिखाते हैं और आवेश को क्यू से दिखाते हैं। और तीसरा सूत्र है वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, इसमें बहुत ज्यादा तीव्रता पढ़ना है तो आपको याद रखना है कौन सूत्र कहाँ पे लागू होगा, जब प्रश्न पढ़ने पर ही पता चलेगा। अगर मान लीजिए प्रश्न नंबर दो को हमको लागू करना है तो उस प्रश्न में बल का मान और आवेश का मान दिया रहेगा, तभी जाकर के जो है वैद्युत क्षेत्र का तीव्रता ई बराबर एफ बटा क्यू लागू करेंगे। अगर प्रश्न में भी का मान दिया है और डी का मान दिया है तो यह सूत्र लागू करेंगे। तो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता जो है सूत्र क्या है, ई बराबर एफ बटा क्यू और भी ई बराबर जो है भी बटा डी। यहाँ पर मात्रा क्या है, न्यूटन प्रति कूलाम। न्यूटन प्रति कूलाम बल का मात्रा न्यूटन होता है और क्यू का मात्रा क्या होता है, कूलाम होता है। और यहाँ से अगर मात्रा देखेंगे तो इसका मात्रा वोल्ट प्रति क्या हो जाएगा, मीटर हो जाएगा। तो यहाँ पे दो मात्रक है, चाहे तो दोनों मात्रक भी लिख सकते हैं, न्यूटन प्रति कूलाम, दूसरा मात्रा वोल्ट प्रति मीटर लिख सकते हैं। अगर अगला सूत्र है वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। अब इस सूत्र का भी बहुत ज्यादा प्रयोग है। ई बराबर एक बटा फोर पाई एप्सिलॉन जीरो क्यू बटा आर स्क्वायर, यह किसका सूत्र है, वैद्युत क्षेत्र के तीव्रता का सूत्र है। और इसका मात्रा क्या है, न्यूटन प्रति क्या रहेगा, कूलाम रहेगा। अगर अच्छी स्थिति की बात कहा जाए कि अच्छी स्थिति में वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता कितना होता है, तो याद रखेंगे अच्छी स्थिति में वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान होता है ई बराबर होता है एक बटा फोर पाई एप्सिलॉन जीरो दो पी बटा क्या है, आर का क्यूब है। ये किसका सूत्र है, अच्छी स्थिति में वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का सूत्र है। अग, अगला देखेंगे निरअक्षीय स्थिति में वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। तो निरक्षीय स्थिति में वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई बराबर होता है एक बटा four pi epsilon zero P बटा क्या है, आर का क्यूब होता है। याद रखेंगे सूत्र में क्या अंतर है, यहाँ दो है और यहाँ पे दो नहीं है, बस यही ध्यान देना है। इस सूत्र में आपको दो पी याद रखेंगे, इसमें आपको केवल पी याद रखेंगे। तो पी बटा आर का क्यू है और यहाँ दो पी बटा आर का क्यू है, एक बटा फोर पाई एप्सिलॉन जीरो इसमें भी है, एक बटा फोर पाई एप्सिलॉन जीरो इसमें भी है। तो अच्छी स्थिति में वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता जो है आप लोग समझ में आ गया होगा। अगला हमारा सूत्र होता है वैद्युत विभव। वैद्युत विभव का सूत्र होता है वैद्युत ऊर्जा बटा आवेश होता है। तो वैद्युत ऊर्जा को डब्ल्यू से प्रदर्शित करते हैं और आवेश को जो है कूलाम मतलब क्यू से प्रदर्शित करते हैं। तो डब्ल्यू बटा क्यू, अगर इसका मात्रक अगर देखा जाए तो वोल्ट भी होता है और उसका दूसरा मात्रक जो होता है जूल प्रति कूलाम भी होता है, क्योंकि डब्ल्यू का मात्रक जूल हो जाएगा और क्यू का मात्रक जो है कूलाम हो जाएगा। और वैद्युत विभव का सूत्र देखिए कितना है, यहाँ एक सूत्र हो गया, दूसरा सूत्र आप समझेंगे। वैद्युत विभव का जो सूत्र होता है V बराबर होता है एक बटा four pi epsilon zero Q बटा आर होता है। तो वैद्युत सूत्र का ये भी सूत्र है और वैद्युत विभव का ये भी सूत्र है। अगला जो है अच्छी स्थिति में, अब याद रखेंगे अच्छी स्थिति में भी वैद्युत विभव होता है। तो अच्छी स्थिति में वैद्युत विभव का सूत्र क्या होता है, तो V बराबर एक बटा four pi epsilon zero P बटा आर का स्क्वायर है। तो ये सभी सूत्र को जो है आप सभी विद्यार्थी पहले अपने कॉपी में नोट कर लीजिएगा, क्योंकि इसी सूत्र के सहायता से जो है ncert प्रश्न को हल करके बताया जाएगा। तो पहले सूत्र को शॉर्ट स्क्रीन ले लीजिए और अपने कॉपी में इसको जरूर नोट कर लीजिए। अब अगला हम लोग सूत्र समझेंगे वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण। अब वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण का सूत्र क्या होता है, तो P बराबर होता है Q गुणे टू एल होता है, Q गुणे टू एल। Q का नाम क्या है, आवेश है, और टू एल का नाम है दोनों आवेशों के बीच की दूरी है। ध्यान देंगे टू एल का नाम दोनों आवेशों के बीच की दूरी है। बल युग्म आघूर्ण टाउ का सूत्र होता है पी ई साइन थीटा होता है। पी ई क्या होता है, साइन थीटा। पी का नाम क्या है, वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण होता है, और ई का नाम होता है वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता होता है। अगला सूत्र है वैद्युत स्थितिज ऊर्जा यू बराबर होता है एक बटा four pi epsilon zero Q one Q two बटा क्या है, आर होता है। यह सूत्र भी बहुत I am P है, क्योंकि इसी सूत्र पर भी numerical हल करना है। तो सूत्र क्या है, एक बटा four pi epsilon zero Q one Q two बटा क्या है, आर. इसका मात्रक क्या होता है, तो इसका मात्रक जूल होता है। अब यहाँ पे देखेंगे एक ईवी मतलब एक ईवी का मतलब एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट में कितने जूल होते हैं, तो एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट में एक दशमलव छः गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस जूल होते हैं। याद रखिए क्योंकि इसका भी जरूरत है, क्योंकि बीच बीच में जो है जब मान भरना रहेगा तो इसकी जरूरत पड़ेगा। और एप्सिलॉन जीरो का मान क्या करना होता है, तो एप्सिलॉन जीरो का मान आठ दशमलव आठ पाँच गुणे दस के पावर माइनस बारह कूलाम का स्क्वायर प्रति न्यूटन मीटर का स्क्वायर होता है। ये किसका मान है? तो एप्सिलॉन जीरो कर सकते हैं और एप्सिलॉन not भी इसको कहा जाता है। और ई का मान कितना है? तो ई का मान एक दशमलव छह गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस कूलाम होता है। और ई का नाम क्या है? इलेक्ट्रॉन पर आवेश इसका नाम है। अगला लिखेंगे इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान कितना होता है? तो इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान नौ दशमलव एक गुणे दस के पावर माइनस इकतीस के जी होता है, क्योंकि इस मान का भी जरूरत है, इसलिए मान को आप लोग याद रखिएगा। प्रोटॉन का द्रव्यमान कितना होता है? तो प्रोटॉन का द्रव्यमान होता है एक दशमलव छः छः गुणे दस के पावर माइनस सत्ताईस के जी होता है। तो जितना सूत्र ये बताया गया है एनसीईआरटी प्रश्न को जब हल किया जाएगा तो इसमें प्रयोग करना पड़ेगा। तो इसलिए जो है आप सभी विद्यार्थी पहले सूत्र को और मान को याद रखिएगा, तभी एनसीईआरटी प्रश्न को आप सभी विद्यार्थी हल कर पाएंगे। अब हम लोग सीखेंगे प्रश्न नंबर एक। अब प्रश्न नंबर एक क्या है, अब प्रश्न नंबर एक के बारे में समझेंगे। अब प्रश्न नंबर एक को अच्छे से पढ़ा जाएगा और देखा जाएगा इसमें कौन सा सूत्र जो है लागू हो रहा है। तो यहाँ पे प्रश्न में पढ़ने से ही पता चलेगा क्या क्या मान दिया है और क्या पूछा जा रहा है। तो प्रश्न है वाई में एक दूसरे से 30 सेमी की दूरी पर, अब ध्यान देंगे यहाँ पर 30 सेमी की दूरी पर दो छोटे आवेशित गोलों पर, तो यहाँ पर जो दूरी दिया गया है वह 30 सेंटीमीटर दिया गया है। तो यहाँ पर लिखेंगे पहले हल, और हल लिखने के बाद से पहला मान नोट करेंगे कि आर का मान इसमें दिया गया है, आर बराबर जो है 30 सेमी दिया गया है। तो आर बराबर यहाँ 30 सेमी लिखेंगे और याद रखेंगे जब सेमी दिया रहता है तो इसको जो है मीटर में बदला जाता है, सेमी को जो है किसमें बदल देंगे, मीटर में बदलेंगे। तो आर बराबर क्या हो जाएगा यहाँ पर 30 उतर जाएगा और सेमी से जब मीटर में बदलेंगे तो 10 के पावर जो है माइनस दो हो जाएगा और ये क्या बन जाएगा, मीटर हो जाएगा। तो समझ में आ गया होगा जब सेमी से किस में बदला गया, मीटर में बदला जाता है तो 10 के पावर माइनस दो से गुणा किया जाता है। अगर एक जीरो इसमें से कम कर दिया जाए तो आर का मान क्या हो जाएगा, यहाँ पर आर का मान तीन गुणे दस के पावर माइनस एक हो जाएगा, क्योंकि इसमें से एक जीरो कम हो गया। तो दस के पावर माइनस दो था तो दस के पावर माइनस एक हो गया और यहाँ क्या लिखेंगे, मीटर हो गया। तो ये किसका मान हो गया, आर का मान हो गया। अब आगे देखिए गोलों पे क्रमशः पहला आवेश क्या है, दो गुणे दस के पावर माइनस सात कूलाम है और दूसरा आवेश है तीन गुणे दस के पावर माइनस सात कूलाम है। तो यहाँ पर पहला लिखेंगे क्यू वन। अब क्यू वन मतलब पहला आवेश, पहला आवेश क्या है, दो गुणे दस के पावर जो है माइनस सात हो जाएगा और सी का मात्रक क्या होता है, कूलाम होता है। तो समझ में आ गया क्यू वन बराबर दो गुणे दस के पावर माइनस सात कूलाम हो गया। क्यू टू बराबर क्या है, तो क्यू टू बराबर हो जाएगा, यहाँ पे लिखेंगे तीन गुणे दस के पावर माइनस सात कूलाम हो जाएगा। ये क्यू वन हो गया और दूसरा क्या हो जाएगा, क्यू टू हो गया। अभी कितना बल लग रहा है, बल पूछ रहा है तो एफ बराबर जो है प्रश्नवाचक हो गया। अब बल का मान इसमें सोचेंगे कौन सा सूत्र लागू किया जाएगा, तो यहाँ पर क्यू वन है, क्यू टू है, आर है। तो कूलाम का नियम आप सभी विद्यार्थी पढ़े हैं, पहला सूत्र बताया गया है कूलाम का नियम। अब यहाँ पे लिखेंगे एफ का सूत्र होता है तो लिख लेंगे यहाँ पर we know that, हम जानते हैं, आज ही बताया गया है। क्या पढ़े हम लोग, एफ बराबर होता है, एफ बराबर जो है एक बटा फोर पाई एप्सिलॉन ज़ीरो होता है और क्या होता है यहाँ पर क्यू वन होता है और क्या होता है क्यू टू होता है बटा आर का स्क्वायर होता है। मतलब ये किसका सूत्र है? तो यह वैद्युत बल का जो है सूत्र है। अब इसमें मान रख लेंगे तो एफ बराबर एक बटा फोर पाई एप्सिलॉन ज़ीरो का मान क्या है? तो तीन गुणे दस के पावर जो है यहाँ पे नौ गुणे, ध्यान देंगे नौ गुणे दस के पावर जो है नौ है। ये किसका मान है? एक बटा फोर पाई एप्सिलॉन ज़ीरो का मान है नौ गुणे दस के पावर नौ। क्यू वन का मान क्या है? तो क्यू वन का मान जो है दो गुणे क्या है? दो गुणे दस के पावर माइनस सात है। क्यू टू का मान क्या है? तीन गुणे दस के पावर माइनस सात है। बटा हो जाएगा, बटा हो जाएगा। और आर का मान यहाँ रखेंगे तो आर का मान क्या है? तीन गुणे दस के पावर माइनस एक का क्या हो जाएगा? वर्ग हो जाएगा। तो यह लाइन भी आप लोग को अच्छे से समझ में आ गया होगा कि एक बटा फोर पाई एप्सिलॉन ज़ीरो का पूरा का मान क्या होता है? तो नौ गुणे दस के पावर नौ हो गया। क्यू वन का मान क्या है? तो दो गुणे दस के पावर माइनस सात हो गया। और क्यू टू का मान क्या है? तीन गुणे दस के पावर माइनस सात हो जाएगा। और बटा में आर, आर का मान कितना है? तो तीन गुणे दस के पावर माइनस एक है, तो तीन गुणे दस के पावर माइनस एक का वर्ग हो गया। अब इसको सॉल्व कर लेंगे। अब सॉल्व कैसे करेंगे? तो यफ बराबर हो जाएगा, अब यहाँ पे नौ गुणे दो गुणे तीन, अंक वाला को एक पास कर लेंगे और घात वाले को एक पास करेंगे। तो यहाँ पे घात क्या है? नौ है और माइनस सात, माइनस सात मिलकर के क्या बनेगा? माइनस क्या हो जाएगा? चौदह हो जाएगा, बटा हो जाएगा। और तीन का वर्ग करेंगे तो तीन का वर्ग कितना होता है? तो तीन का वर्ग जो है नौ होता है, गुणे दस के पावर क्या होगा? माइनस एक है तो माइनस दो घात हो जाएगा, क्योंकि घात के ऊपर जब घात रहता है तो गुणा कर दिया जाता है। तो माइनस एक का गुणा जब दो में करेंगे तो दो एक का नम दो, माइनस दो घात हो जाएगा। अब यहाँ पे जो है नौ से नौ को क्या करेंगे? काट देंगे। काटने के बाद से यफ बराबर क्या बचेगा? दो तिहाई छः, तो यहाँ लिखेंगे छः गुणे दस के पावर नौ में से क्या करेंगे? चौदह को घटा देंगे, तो नौ में से चौदह चला जाएगा तो क्या बचेगा? माइनस जो है यहाँ बचेगा पाँच, और ये दो घात ऊपर चला जाएगा तो प्लस हो गया दो। तो यफ बराबर कितना हो जाएगा? तो यफ का मान आ गया छः गुणे दस की पावर दो में से पाँच को घटा देंगे तो क्या बनेगा? माइनस जो है तीन। अब यहाँ पे बल का मान जो आ गया छः गुणे दस के पावर माइनस तीन आ गया। तो अब यहाँ पे इसका मात्रक रख लेंगे। तो बल का मात्रक क्या होता है? तो बल का मात्रक जो है न्यूटन होता है। तो यही इसका क्या हो जाएगा? माना गया। तो प्रश्न नंबर एक जो है आप लोग को अच्छे से समझ में आ गया होगा कैसे इसको हल किया गया, बहुत सरल भाषा में बताया गया है। मान भरना और मान भर करके काटना जो है सीखना है कैसे इसको हल किया जा रहा है। तो जीरो दशमलव चार माइक्रोकुलाम आवेश के किसी छोटे गोले पर किसी अन्य छोटे आवेशित गोले के कारण वाई में जीरो दशमलव दो न्यूटन बल लगता है। यदि दूसरे गोले पर जीरो दशमलव आठ माइक्रोकुलाम आवेश हो तो। पहला क्वेश्चन दिया गया दोनों गोले के बीच कितनी दूरी है, दूसरे गोले पर पहले गोले के कारण कितना बल लगता है। तो यहाँ पर दो प्रश्न दिया गया है, दोनों प्रश्न को बारी बारी से हल किया जाएगा। तो यहाँ पर पहला लिखेंगे, यहाँ पर हल लिख लेंगे और हल लिखने के बाद से जो है पहला आवेश कितना दिया गया है, तो यहाँ लिखेंगे क्यू वन, क्यू वन बराबर दिया गया है चार जीरो दशमलव चार, जीरो दशमलव चार माइक्रोकुलाम है। अब यहाँ लिखेंगे क्यू वन बराबर हो जाएगा जीरो दशमलव चार माइक्रोन में होता है दस के पावर माइनस छः घात होता है और यहाँ का लिख लेंगे कुलाम हो गया। अब यहाँ पे जो है इसका दशमलव अगर हटा दिया जाए तो यह बन जाएगा क्यू वन बराबर हो जाएगा। अब यहाँ लिखेंगे जीरो दशमलव चार था तो अब हो जाएगा चार गुणे दस के पावर माइनस एक हो जाएगा और यहाँ पर जो है गुणे दस के पावर माइनस छः, तो माइनस छः माइनस एक मिलकर के क्या बनेगा क्यू वन बराबर हो जाएगा चार गुणे दस के पावर माइनस एक माइनस छः मिलकर के माइनस सात और यहाँ क्या लिखेंगे कुलाम हो गया, मतलब दशमलव को भी हटा दिया गया। अब यहाँ लिखेंगे क्यू टू, क्यू टू बराबर कितना है जीरो दशमलव आठ माइक्रो कुलाम है। अब यहाँ लिखेंगे क्यू टू बराबर हो जाएगा जीरो दशमलव आठ माइक्रोन है तो दस के पावर माइनस छः से गुणा कर लेंगे, माइक्रोन हट जाएगा, अब हो गया कुलाम। अब अगर इसका दशमलव हटाते हैं तो लिखेंगे क्यू टू बराबर हो जाएगा आठ गुणे दस के पावर माइनस एक, मतलब एक स्थान दशमलव लगा था, दस के पावर माइनस छः हो जाएगा। अब यहाँ लिखेंगे क्यू टू बराबर हो जाएगा आठ गुणे दस के पावर माइनस एक माइनस छः मिलकर के माइनस सात हो जाएगा और यहाँ का लिखेंगे कूलाम हो जाएगा। तो यह हो गया क्यू वन और यह हो गया क्यू टू हो गया। तो यहाँ पे Q one Q two clear हो गया। और एफ का मान क्या दिया गया है, तो एफ का मान जीरो दशमलव दो न्यूटन दिया गया है। अगर इसका भी दशमलव अगर हटा दिया जाए तो एफ बराबर हो जाएगा जीरो दशमलव दो जो था जीरो दशमलव दो न्यूटन है, तो इसको दशमलव अगर हटाते हैं तो यहाँ लिख लेंगे दो गुणे, क्या लिख सकते हैं यहाँ पर दो गुणे लिख देंगे, दो गुणे दस के पावर माइनस एक, क्योंकि एक स्थान था ये। अब यहाँ लिख लेंगे बल का मात्रक क्या है, न्यूटन है, मतलब दशमलव को हटा दिया गया है। अब दशमलव इसलिए हटाया जा रहा है क्योंकि आपको गुणा करने में क्या होगा, आसानी हो जाएगा। अब यहाँ पर आर बराबर लिखेंगे, आर बराबर जो है प्रश्नवाचक है, क्योंकि इसमें दूरी आर बराबर पूछा जा रहा है, तो आर बराबर क्या कर लेंगे, प्रश्नवाचक हो जाएगा। और यहाँ लिखेंगे हम पहला क्वेश्चन अभी हल किया जा रहा है। अब जो है कूलाम का नियम आप सभी विद्यार्थी जानते होंगे, कूलाम का नियम पढ़े होंगे, कूलाम का नियम। तो कूलाम का नियम क्या है, एफ का जो है सूत्र क्या बना है, आप सभी विद्यार्थी थ्योरी में बताया गया था तो आप लोग जानते होंगे। तो एफ बराबर होता है, एफ बराबर एक बटा फोर पाई एप्सिलॉन जीरो होता है और यहाँ का हो जाएगा क्यू वन होगा, क्यू टू हो जाएगा बटा आर स्क्वायर हो जाएगा। ये किन के नियम से है, तो कूलाम के नियम से है। अगर इसका मान आप लोग जानते होंगे एक बटा फोर पाई एप्सिलॉन जीरो, अगर नहीं जानते तो याद रखिएगा एक बटा फोर पाई एप्सिलॉन जीरो का मान होता है एफ बराबर लिखेंगे नौ गुणे दस के पावर नौ होता है और यहाँ लिखेंगे क्यू वन और यह हो जाएगा क्यू टू बटा हो जाएगा आर का स्क्वायर हो जाएगा। अब यहाँ पे जो है एफ का मान को रख लेंगे या यहाँ पे आर स्क्वायर को यहाँ भेज देंगे, एफ को नीचे भेज देंगे, तो क्या बनेगा आर स्क्वायर बराबर हो जाएगा नौ गुणे दस के पावर नौ और यहाँ लिखेंगे क्यू वन क्यू टू और बटा में क्या हो जाएगा, बटा में नीचे चला आया एफ, मतलब आर स्क्वायर को ये नीचे था तो ऊपर भेज दिए और एफ ऊपर था तो इसको नीचे भेज दिए। अब यहाँ पे जो है आर स्क्वायर बराबर, अब यहाँ मान रखेंगे तो नौ गुणे दस के पावर नौ ये उतर जाएगा गुणे क्यू वन, क्यू वन कितना है तो क्यू वन देख लीजिए कितना है, चार गुणे दस के पावर माइनस सात है और क्यू टू कितना है, आठ गुणे दस के पावर माइनस सात है। अब यहाँ क्यू वन का मान रख लेंगे कितना, चार गुणे दस के पावर माइनस सात और क्यू टू का मान क्या रखेंगे, आठ गुणे दस के पावर माइनस सात बटा हो जाएगा और एफ का मान क्या है, दो गुणे दस के पावर जो है माइनस एक हो गया। तो यह नौ गुणे दस के पावर नौ यहाँ से उतर गया और यह क्यू वन का मान हो गया और यह क्यू टू का मान हो गया। अब क्या होगा, ये दो से आठ को काट दीजिए, दो से आठ कट जाएगा कितने बार में, चार बार में, और ये माइनस एक घात ऊपर चला जाएगा। तो आप लिखेंगे यहाँ पर आर स्क्वायर बराबर हो जाएगा। अब यहाँ पे अंक को पहले लिखेंगे नौ गुणे चार गुणे चार गुणे दस के पावर माइनस सात, माइनस सात मिलकर के क्या हो गया, माइनस चौदह, यह हो गया नौ, तो नौ और यहाँ पे क्या लिखेंगे माइनस चौदह घात और ये माइनस एक ऊपर चला गया इसलिए प्लस एक घात हो जाएगा, बटा नीचे क्या हो गया, खत्म हो गया, आर स्क्वायर बराबर हो जाएगा। अब यहाँ गुणा करेंगे तो नौ चौको छत्तीस, छत्तीस में जो है चार का गुणा कर लेंगे तो एक सौ चौवालीस हो जाएगा। तो एक सौ चौवालीस गुणे दस के पावर नौ घात और एक प्लस दस घात है, दस में से चौदह घटा देंगे तो यह हो गया माइनस चार घात हो जाएगा। अगर ये स्क्वायर हटाते हैं तो इसके ऊपर जो है वर्गमूल लग जाएगा, वर्गमूल मतलब करनी लग जाएगा।
तो करनी में क्या हो जाएगा, एक सौ चौवालीस गुणे दस के पावर माइनस दो हो जाएगा, माइनस जो है क्या है, चार है, माइनस चार हो जाएगा। अब इसका वर्गमूल जो है क्या करेंगे, निकालेंगे। तो वर्गमूल कैसे निकलेगा, एक सौ चौवालीस किसका होता है, तो एक सौ चौवालीस का वर्गमूल जो है बारह होता है और ये माइनस चार घात है तो इसलिए दस के पावर माइनस दो घात हो जाएगा और ये आ गया आंसर मीटर में। तो बारह गुणे दस के पावर माइनस दो मीटर है। अगर दस के पावर माइनस दो घात को भी हटा दें तो आर का मान क्या मान लेंगे, आर बराबर हो जाएगा बारह सेमी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, बारह सेमी हो गया। यही क्या हो जाएगा आंसर, इसका दो आंसर हो सकता है, या बारह गुणे दस के पावर माइनस दो मीटर भी लिख सकते हैं, या बारह जो है क्या लिख सकते हैं, सेमी, क्योंकि दस के पावर माइनस दो को हटाएंगे तो ये मीटर में है तो क्या बन जाएगा, सेमी में बन जाएगा। तो उम्मीद करते हैं पहला इसका जो है प्रश्न आप लोग को अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब इसमें दूसरा प्रश्न क्या है, अब दूसरा प्रश्न को भी समझ लेते हैं। अब यहाँ दूसरा प्रश्न क्या लिखा गया है, दूसरे गोले पर पहले गोले के कारण कितना बल लगता है। तो बल इसमें कितना लगा था, तो जीरो दशमलव दो न्यूटन बल लगा था, तो उतना ही बल जो है विपरीत दिशा में लगेगा। क्यों लगेगा, क्योंकि एक आवेश प्लस होता है तो एक आवेश क्या होता है, माइनस होता है। तो यहाँ पे जो है कूलाम के नियम से लिख लेंगे कि पहले आवेश जो है धनात्मक है, दूसरा आवेश ऋणात्मक है, तो उस पर लगने वाला बल जो है क्या होगा, जीरो दशमलव दो न्यूटन ही बल लगेगा। तो नीचे दो लाइन और लिख लेंगे बी के लिए। तो अब यहाँ बी लिख लेंगे और बी में क्या लिखेंगे, बी में क्या पूछा गया था, तो लिखेंगे क्यू टू, लिखेंगे क्यू टू पर माइनस क्यू वन के कारण बल पूछा जा रहा है, के कारण बल पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे बल बराबर क्या हो गया, प्रश्नवाचक हो जाएगा। तो अब यहाँ कूलाम के अगर नियम से देखा जाए तो लिख लेंगे यहाँ पर कूलाम के नियम से, कूलाम के नियम से, तो कूलाम के नियम से अगर जो है पहला बस दूसरे बस पे बल लग रहा है तो उतना ही बल लगेगा, लेकिन क्या है विपरीत लगेगा। तो लिखेंगे एक आवेश, कूलाम के नियम से लिखेंगे एक आवेश, एक आवेश पर दूसरे आवेश, एक आवेश पर दूसरे आवेश, दूसरे आवेश के कारण, दूसरे आवेश के कारण, कारण दूसरे आवेश, ध्यान दीजिएगा अभी एक आवेश पर दूसरे आवेश के कारण, अब इसका उल्टा लिखेंगे दूसरे आवेश पर, दूसरे आवेश पर, दूसरे आवेश पर, पर पहले आवेश, पहले आवेश पहले आवेश के कारण, पहले आवेश के कारण कारण बल के बराबर तथा विपरीत के कारण बल के बराबर, मतलब बल उतना ही लगेगा लेकिन वह विपरीत लगेगा, तो बल के बराबर तथा विपरीत होता है। तथा क्या लिखेंगे, तथा विपरीत, तथा क्या लिखेंगे, विपरीत होता है। समझ में आ गया होगा। जैसे कूलाम के नियम से क्या है, एक आवेश दूसरे आवेश के कारण या दूसरे आवेश पर पहले आवेश के कारण बल के बराबर तथा विपरीत होता है। मतलब जो बल लगता है वह बराबर ही लगता है, लेकिन वह क्या लगता है, मतलब उसकी दिशा क्या होती है, विपरीत होती है। तो यहाँ लिख लेंगे अतः, अब यहाँ लिखेंगे अतः Q1 पर क्या लिखेंगे, अतः Q2 पर, Q2 पर Q1 के कारण, Q1 के कारण बल कितना लगेगा, तो बल जितना लगा था उतना ही बल लगेगा, कारण बल जीरो दशमलव दो न्यूटन ही होगा, ही होगा। तो उम्मीद करते हैं ये आप लोग को प्रश्न जो है अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो इसका मतलब जैसे पहला क्वेश्चन में आर का मान पूछा गया था और दूसरा क्वेश्चन में बल का मान पूछा गया था और बल इसमें दे दिया गया था जीरो दशमलव दो न्यूटन, तो वही बल लगेगा लेकिन वह विपरीत दिशा। प्रश्न नंबर तीन क्या है, जांच द्वारा सुनिश्चित कीजिए कि के ई स्क्वायर बटा G M E M P बीमाहीन है। भौतिक नियतांकों के सारणी को देकर इस अनुपात का मान ज्ञात कीजिए और यह अनुपात क्या बताता है। तो इसमें तीन प्रश्न हैं, तो बारी-बारी से हल करके बताया जाएगा। तो यहाँ पर इसका जो है आपको सिद्ध करके बताना है कि यह बीमाहीन है, मतलब यह बीमाहीन का मतलब इसका बीमा नहीं होता है। तो अगर मात्रक इसका नहीं होगा तो बीमा भी नहीं होगा। तो यहाँ पर के का, ई का, जी का, एम आई का, एम पी का, ये सबका जो है मात्रक रख करके चेक करेंगे क्या इसका मात्रक है कि नहीं है। तो अब के का नाम क्या है, तो के का नाम जो है यहाँ पर जो है कूलाम नियतांक इसको कहा जाता है। तो कूलाम बल का सूत्र होता है एफ बराबर के क्यू वन क्यू टू बटा आर स्क्वायर होता है। अब इस सूत्र के सहायता से के का जो है मात्रक ज्ञात करेंगे। जब के जब के का जो है मात्रक निकल जाएगा उसके बाद जो है जी का मात्रक निकाला जाएगा, और जब जी का मात्रक निकल जाएगा तो एम आई का, एम पी का और ई का मात्रक रख करके यहाँ पे चेक किया जाएगा क्या यह इसका मात्रकहीन है कि नहीं है। तो कूलाम बल से जो है एफ बराबर के क्यू वन क्यू टू बटा आर स्क्वायर है।
अब यहाँ पर एफ का गुणा जो है अगर आर स्क्वायर में कर दें तो क्या बनेगा, एफ आर स्क्वायर हो जाएगा। और यहाँ पे क्या है, के क्यू वन क्यू टू है, तो यहाँ लिखेंगे के क्यू वन क्यू टू बराबर एफ आर का स्क्वायर हो जाएगा। तो अब के बराबर क्या होगा, तो यह क्यू वन क्यू टू को नीचे भेज देंगे, क्योंकि यह गुणा है तो क्या बन जाएगा, भाग बन जाएगा। तो एफ आर स्क्वायर बटा क्यू वन क्यू टू हो गया। अब यहाँ लिखेंगे के का मात्रक। अब के का मात्रक क्या बनेगा, तो एफ का मात्रक क्या होता है, तो एफ का मात्रक न्यूटन होता है। और आर का नाम क्या है, दूरी है, तो दूरी का मात्रक क्या होता है, मीटर स्क्वायर होता है। और क्यू वन का मतलब आवेश है, तो ये पहला आवेश है, तो आवेश का मात्रक क्या होता है, कूलाम होता है। और क्यू टू मतलब वह जो है दूसरा आवेश है, तो इसका भी मात्रक क्या रहेगा, कूलाम रहेगा। अब कूलाम में कूलाम का गुणा करेंगे तो क्या बनेगा, कूलाम का स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ पर लिख लेंगे अब न्यूटन मीटर का स्क्वायर प्रति कूलाम का स्क्वायर हो गया। यह किसका मात्रक निकल गया, तो यह के का मात्रक निकल गया। अब के का मात्रक निकलने के बाद से जो है अब जी का मात्रक निकालेंगे तो गुरुत्वाकर्षण बल, गुरुत्वाकर्षण बल जो है कक्षा ग्यारह में आप सभी विद्यार्थी पढ़े होंगे, एफ बराबर होता है G M one M two बटा आर स्क्वायर। और जी का नाम क्या है, तो गुरुत्वाकर्षण नियतांक है। और यम वन का नाम क्या है, पहला द्रव्यमान है। और यम टू का नाम जो है दूसरा द्रव्यमान है। और आर का नाम है दोनों द्रव्यमानों के बीच की दूरी है। अब यहाँ पर भी एफ का गुणा किस में करेंगे, आर स्क्वायर में करेंगे। तो एफ में आर स्क्वायर का गुणा होगा तो क्या बनेगा, एफ आर का स्क्वायर हो जाएगा। और यहाँ ऊपर वाला जो है G M one M two को यहाँ नोट कर लेंगे तो G M one M two बराबर क्या बनेगा, एफ आर का स्क्वायर होगा। तो जी बराबर क्या हो जाएगा, तो एम वन एम टू को क्या करेंगे, नीचे भेज देंगे। अब यहाँ पे जब नीचे चला जाएगा तो जी का मात्रक, अब जी का मात्रक क्या होगा, तो यहाँ एफ का मात्रक क्या है, तो एफ का मतलब बल है, और बल का मात्रक क्या होता है, न्यूटन होता है। और यह आर का नाम है दूरी है, तो दूरी का मात्रक क्या होता है, मीटर स्क्वायर हो जाएगा, क्योंकि स्क्वायर है तो स्क्वायर कर लेंगे। यम वन का नाम क्या है, द्रव्यमान है, तो द्रव्यमान का मात्रक क्या होता है, किलोग्राम होता है। यम टू का मात्रक भी क्या होगा, किलोग्राम होगा। अब कि, माने कि, किलोग्राम किलोग्राम मतलब किग्रा किग्रा का जब गुणा करेंगे तो क्या बन जाएगा, किग्रा का स्क्वायर हो जाएगा। तो मात्रक क्या आ गया, तो जी का मात्रक आया न्यूटन मीटर का स्क्वायर प्रति किग्रा का स्क्वायर। ये किसका मात्रक आ गया, ये जी का मात्रक आ गया। तो के का मात्रक और जी का मात्रक निकल गया।
अब यहाँ पर लिखेंगे चूंकि के ई स्क्वायर बटा G M I M P का मात्रक निकाल के चेक करेंगे क्या इसका मात्रक होता है कि नहीं होता है। तो के ई स्क्वायर बटा G M I M P का मात्रक, अब यहाँ के का जो मात्रक ऊपर निकाले हैं वही मात्रक यहाँ पे रख लेंगे। तो के का मात्रक क्या निकाले हैं एक बार और देख लीजिए। के का मात्रक है न्यूटन मीटर स्क्वायर बटा क्या है कूलाम का स्क्वायर है। अब यहाँ के के जगह पे उसका मात्रक को रख लेंगे, न्यूटन मीटर स्क्वायर बटा कूलाम का स्क्वायर हो गया। और ई का नाम क्या है, ई का नाम है इलेक्ट्रॉन पर आवेश। तो इलेक्ट्रॉन पर आवेश का मात्रक क्या होता है, जब आवेश है तो इसका मात्रक क्या होगा, कूलाम हो जाएगा। तो यहाँ पर ई के जगह पे लिखेंगे कूलाम और यहाँ पे दो घात है तो दो घात कर लेंगे। तो यह जो मात्रक लिखे हैं यह के का मात्रक है और यह जो मात्रक है यह ई का मात्रक है। अब जी का मात्रक यहाँ पे निकला है न्यूटन मीटर स्क्वायर बटा किग्रा स्क्वायर। अब यहाँ पे क्या लिखेंगे, न्यूटन मीटर स्क्वायर बटा किग्रा स्क्वायर हो गया। और एम आई का मतलब द्रव्यमान है, मतलब इलेक्ट्रॉन का जो है द्रव्यमान है या प्रोटॉन का द्रव्यमान है। तो इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान क्या होगा, किग्रा ही होगा, और प्रोटॉन का भी द्रव्यमान क्या होगा, किग्रा ही होगा। अब यहाँ पे देखेंगे कूलाम स्क्वायर, यहाँ देखिए कूलाम स्क्वायर दो गो है, यहाँ कूलाम स्क्वायर कट गया। अब यहाँ किग्रा देखिए दो गो किग्रा है, किग्रा स्क्वायर से कट गया। और न्यूटन मीटर स्क्वायर ऊपर है, न्यूटन मीटर स्क्वायर से सब कट गया। कटने के बाद से कुछ नहीं बचा। आज जब कुछ नहीं बचा तो क्या लिखेंगे, कोई मात्रक नहीं है, मतलब सब कट गया। किग्रा स्क्वायर से किग्रा स्क्वायर, कूलाम स्क्वायर से coulomb square, newton metre square से न्यूटन मीटर स्क्वायर जो है कट गया। कटने के बाद से कोई मात्रक नहीं बचा तो क्या लिखेंगे, कोई मात्रक नहीं, मतलब इसका कोई मात्रक होता ही नहीं। जब इसका कोई मात्रक होगा ही नहीं, जब मात्रक नहीं होगा तो उसका बीमा भी नहीं होगा। तो लिख लिए इसलिए के ई स्क्वायर बटा G M I M P कोई बीमा नहीं है, मतलब इसमें कोई बीमा नहीं है, अर्थात बीमाहीन राशि है। मतलब जब मात्रक ही नहीं होगा तो उसका बीमा भी नहीं होगा, तो इसलिए कोई बीमा नहीं अर्थात बीमाहीन राशि है। तो सिद्ध हो गया। तो आज जो है यह जो मात्रक निकाला जा रहा है और इस जो बीमा निकाला जा रहा है, आप लोग को अच्छे से अगर समझ में आ गया होगा तो इसे अपने कॉपी में क्या कीजिएगा, जरूर नोट कर लीजिएगा, जिससे आपको जो है एक नोट्स भी बनता रहेगा। अब जो है इसमें जो है दूसरा प्रश्न क्या है, तो दूसरा प्रश्न दिया गया है कि के ई स्क्वायर बटा G M I M P का जो मान है यह नियतांक सारणी को दे करके अनुपात ज्ञात करना है। मतलब इसमें मान रख करके के का मान, ई का मान, जी का मान, एम आई का मान और एम पी का मान इसमें रख करके हल करके मान निकालना है कि इसका मान क्या आएगा। तो सबका मान को भरा जाएगा और भरने के बाद से जो है हल किया जाएगा और हल करने पे जो मान आएगा वही क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो के का मान क्या होता है, ई का मान क्या होता है, जी का मान क्या होता है, एम आई का मान क्या होता है और एम पी का मान क्या होता है, तो आप सभी विद्यार्थी जानते होंगे। अगर नहीं जानते हैं तो मान को आप लोग याद जरूर रखिएगा।
तो के का मान क्या होता है? नौ गुणे दस के पावर नौ। ध्यान देंगे के का मान क्या है? नौ गुणे दस के पावर नौ न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति केजी का स्क्वायर होता है। ई का मान है एक दशमलव छः गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस कूलाम। ई का नाम क्या है? इलेक्ट्रॉन पर आवेश इसको कहा जाता है और इसका मान क्या होता है? तो एक दशमलव छः गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस कूलाम होता है। जी का मान क्या होता है? छः दशमलव छः सात गुणे दस के पावर माइनस ग्यारह न्यूटन मीटर का स्क्वायर प्रति केजी का स्क्वायर होता है। एम आई का मतलब इलेक्ट्रॉन पर द्रव्यमान, इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान कितना होता है? नौ दशमलव एक गुणे दस के पावर माइनस इकतीस के जी होता है। एम पी, एम पी मतलब जो है प्रोटॉन का द्रव्यमान, तो प्रोटॉन का द्रव्यमान कितना होता है? एक दशमलव छः सात गुणे दस के पावर माइनस सत्ताईस के जी होता है। तो ये सबका मान आपको याद रखना पड़ेगा। अब ये सभी मान जो है इसमें रख लेंगे। के का मान जो है कितना है? तो के का मान नौ गुणे दस के पावर नौ, तो नौ गुणे दस के पावर नौ हो गया। ई का मान क्या है? तो एक दशमलव छः गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस, और यहाँ दो घात है इसलिए इसके ऊपर क्या करेंगे? दो घात लगा देंगे। जी का मान क्या है? छः दशमलव छः सात गुणे दस के पावर माइनस ग्यारह। जी का मान नाम क्या है? गुरुत्वाकर्षण नियतांक इसको कहा जाता है। एम आई, एम आई का मतलब इलेक्ट्रॉन पर द्रव्यमान कितना होता है? नौ दशमलव एक गुणे दस के पावर माइनस इकतीस के जी होता है। और एम पी मतलब प्रोटॉन का द्रव्यमान होता है एक दशमलव छः सात गुणे दस के पावर माइनस सत्ताईस होता है। अब यहाँ पे जो है कि इसको कैसे हल करेंगे, तो यहाँ पर सबसे पहले जो है पहले नौ को यहाँ पे नोट कर लेंगे और एक दशमलव छः कितना बार है तो दो बार है, इसलिए इसको दो बार लिखेंगे। एक दशमलव छः और एक दशमलव छः दो घात है इसलिए दो बार लिख लेंगे। दस के पावर नौ को यहाँ नोट कर लेंगे और दस के पावर माइनस उन्नीस के पावर कितना है दो है तो इसलिए इसको दो बार लिखेंगे। दस के पावर माइनस उन्नीस, दस के पावर माइनस उन्नीस। एक दशमलव छः दो बार क्यों लिखेंगे? क्योंकि दो घात है इसलिए इसको दो बार लिख लेंगे। दस के पावर माइनस उन्नीस जो है दो बार है तो इसलिए इसको दो बार लिख लेंगे। नीचे क्या है? छः दशमलव छः सात है, नौ दशमलव एक है, एक दशमलव छः सात है और घात वाले जो है दस के पावर वाला को एक पास किए हैं, दस के पावर माइनस ग्यारह, दस के पावर माइनस इकतीस, दस के पावर माइनस सत्ताईस। तो समझ में आ गया होगा। अब जो है इसका दशमलव देखेंगे, यहाँ दशमलव कितने स्थान है? एक स्थान इसमें है और एक स्थान इसमें है, तो टोटल इसमें ऊपर देखेंगे अंश में दो स्थान ऊपर है और नीचे यहाँ देख लीजिए ध्यान से, यहाँ पर भी देखिए दो स्थान दशमलव है, मतलब इसका दशमलव हटा देंगे, मतलब ये दो स्थान, इसका दो स्थान दशमलव को क्या करेंगे हटा देंगे। तो क्या उतरेगा यहाँ पर नौ को नोट कर लेंगे। अब यह सोलह हो जाएगा और यह सोलह हो जाएगा और दस के पावर नौ और माइनस उन्नीस माइनस उन्नीस मिल करके माइनस क्या होगा अड़तीस हो जाएगा। तो नौ माइनस क्या कर लेंगे अड़तीस हो जाएगा और इसका दशमलव हट जाएगा, छः सौ सड़सठ हो जाएगा, नौ दशमलव एक हो जाएगा, एक दशमलव छः सात होगा, माइनस ग्यारह माइनस इकतीस और माइनस जो है सत्ताईस जो है, इस सबको क्या करेंगे मिला लेंगे। तो मिलाने पर कितना बनेगा उनहत्तर हो जाएगा। तो माइनस उनहत्तर को ऊपर कर लेंगे तो क्या बन जाएगा, यह प्लस उनहत्तर यह हो जाएगा, नीचे से जो है ऊपर चला जाएगा। तो यहाँ पे अब क्या लिखेंगे, नौ का गुणा सोलह में और सोलह का गुणा सोलह में करेंगे तो इसका गुणा करने पर आएगा दो हज़ार तीन सौ चार आ जाएगा। इसका गुणा करके चेक कर लीजिएगा, दो हज़ार तीन सौ चार आएगा दस के पावर नौ में से अड़तीस जाएगा तो माइनस उनतीस हो जाएगा और यह जो घात जो है नीचे वाला था वो कहाँ चला गया, ऊपर चला गया। अब इसका गुणा छः दशमलव छः सौ सड़सठ का गुणा नौ दशमलव एक में करेंगे, जितना उतर आएगा एक दशमलव छः सात में करेंगे। इन तीनों का जब गुणा करेंगे तो गुणा करने पर कितना आ जाएगा, तो यहाँ पर आएगा दस हज़ार एक सौ जो है छत्तीस, दस हज़ार एक सौ छत्तीस दशमलव तीन नौ नौ आ जाएगा। अब इसमें से जो है उनतीस को घटा देंगे तो कितना घात हो जाएगा, चालीस घात हो जाएगा। तो उनहत्तर में से उनतीस घटेगा तो कितना हो जाएगा, चालीस हो गया। अब यहाँ पे चालीस होने के बाद से जो है अब यहाँ पर दस के पावर यहाँ पे देखिए, यहाँ पर यहाँ से एक दो तीन चार, चार स्थान इधर दशमलव घुसका देंगे। जब चार स्थान दशमलव इधर घुसकेगा तो क्या हो जाएगा, दस के पावर चार, या माइनस नहीं है, ध्यान दीजिएगा क्या है, चार घात जो है प्लस में होगा, क्योंकि इधर दशमलव घुसकेगा तो यह प्लस में होगा, याद रखेंगे। अब ये प्लस चार घात जो देख रहे हैं ये इसको हम लोग ऊपर भेज देंगे, तो प्लस जो चार घात दिखाई दे रहा है नीचे वाला, तो ये ऊपर जब जाएगा तो क्या बनेगा, माइनस चार घात हो जाएगा। तो अब क्या बनेगा यहाँ पर दो हज़ार तीन सौ चार गुणे दस के पावर चालीस माइनस चार हो जाएगा। और यह एक दशमलव जीरो पॉइंट है, मतलब एक दशमलव जीरो एक है, तो इसका मतलब लगभग इसको क्या मान लेंगे, एक मान लेंगे। और एक से जब भाग करेंगे तो कितना आएगा, तेईस जीरो चार हो जाएगा। और चालीस में से चार को घटा देंगे तो चालीस में से चार घट जाएगा तो क्या बनेगा, छत्तीस घात हो जाएगा। अब यहाँ पे इसको मानक बना लेंगे, मतलब दशमलव तीन स्थान लगा लेंगे, दो दशमलव तीन जीरो चार गुणे दस के पावर, अब छत्तीस है तो तीन घात और बढ़ जाएगा तो क्या बनेगा, उनतालीस हो जाएगा। तो अब इसका मान टोटल इस नियतांक का मान क्या आ गया, दो दशमलव तीन जीरो चार गुणे दस के पावर उनतालीस घात आ गया। तो इसमें तीन प्रश्न थे। पहला प्रश्न का मान जो निकालना था बीमाहीन सिद्ध करना था कि या मतलब इसका बीमा नहीं होता है। आज जब बीमा सिद्ध हो गया तो इसका मान निकालना था, तो मान निकालने पर कितना माना गया, दो दशमलव तीन जीरो चार गुणे दस के पावर उनतालीस है। अब यह अनुपात क्या बताता है, तो यह अनुपात बताता है कि गुरुत्वीय बल की तुलना में वैद्युत बल क्या होते हैं, अत्यंत प्रबल होते हैं। यह अनुपात मतलब के, के का नाम क्या है, मतलब यह वैद्युत जो है गुरुत्वाकर्षण जो है, वैद्युत बल का जो है नियतांक कहा जाएगा और जी का नाम क्या है, गुरुत्वाकर्षण नियतांक है। तो दोनों के अनुपात में क्या क्या है, तो दोनों अनुपात यह बताया कि जो गुरुत्वीय बल होते हैं उनके तुलना में वैद्युत बल जो होते हैं वह अत्यंत क्या होते हैं, प्रबल होते हैं। मतलब कौन शक्तिशाली होता है, तो वैद्युत बल जो है बहुत शक्तिशाली होता है और गुरुत्वीय बल जो है उतना शक्तिशाली नहीं होता है। तो उम्मीद करते हैं यह प्रश्न आप लोग को अच्छे से समझ में आ गया होगा। थोड़ा सा यह बड़ा प्रश्न था लेकिन बहुत सरल भाषा में इसको बताया गया। तो आज का पढ़ाई कैसा लगा आप सभी विद्यार्थी जरूर कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे यदि आप पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं अब अगले भाग में, तब तक के लिए सभी विद्यार्थियों को नमस्कार।